हेलो दोस्तों, मैं अंकुल कुमार आप लोगों का आपका अपना यूट्यूब चैनल मेक dream career में फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग झारखंड का ही एक सीरीज चला रहे थे, ठीक है, तो वही सीरीज़ को आगे करते हुए आज हम लोग पढ़ेंगे झारखंड की एक और जनजाति को। झारखंड की जनजाति को हम लोग जैसे पढ़ रहे थे, तो वही झारखंड की एक और जनजाति को जो है खोंड जनजाति, उससे जानेंगे। तो देखिए, सबसे पहली बात अगर हम खोंड जनजाति का बात करेंगे तो इसका जितना भी डेटा का अगर हम बात करते हैं कि झारखंड में कितनी जनसंख्या है, तो कुल जनजाति जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, ये कहाँ, ये सारे चीज़ हम 2011 की में जो जनगणना हुआ था उसके आधार पर बात करेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं, अगर हम बात करें खोंड जनजाति का तो ये झारखंड में भी पाई जाती है, ये तो जान रहे हैं, ठीक है। और साथ ही साथ अगर बात करें तो झारखंड में इनकी जो जनसंख्या है वो काफ़ी कम है, कितना है, सिर्फ और सिर्फ 221, जो कुल जनजातीय जनसंख्या का कितना है, zero point zero zero two percent, कितना है, zero point zero zero two percent, ठीक है। अगर हम बात करें इनका निवास स्थान का तो ये रांची, हजारीबाग, सिंहभूम, इन सारे जगहों पर ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें इनका संबंध तो ये द्रविड़ प्रजातीय समूह से इनका संबंध है। किनसे संबंध है, द्रविड़ प्रजातीय समूह से। और इनका भाषा को कोंगी बोला जाता है, मतलब इनका जो भाषा है वो कोंगी भाषा है, ठीक है। और इसी के साथ एक चीज़ और, जो अभी के टाइम में शादी विवाह में मतलब क्या बोलते हैं, वरमाला का जो प्रथा है ना, वो जिसे माला पहनाया जाता है, वर भी वधू को माला पहनाता है और वधू भी वर को माला पहनाती है, वही प्रथा जो वरमाला का प्रथा था शादी विवाह में, वो इस जनजाति में क्या था, प्रचलित था। क्या था, प्रचलित था, मतलब वरमाला की प्रथा इस जनजाति में थी। अगर गांव का मुखिया का बात करें तो इस जनजाति में गांव का मुखिया को गोटिया बोला जाता है। क्या बोला जाता है, गोटिया। और इनका जो प्रमुख पर्व त्यौहार है वो है सरहुल, सोहराई, दशहरा, ठीक है, साथ ही साथ दीपावली, ये सारे चीज़ क्या है, इनके प्रमुख पर्व त्यौहार है। इनका अगर हम पेशा का बातें करें, मतलब जिनसे ये अपना जीवन यापन करते थे, तो इनका पेशा है मुख्य रूप से कृषि और मजदूरी। क्या है, कृषि और मजदूरी। एक चीज़ और, जो खोंड जनजाति है इसी का दो टाइप से, एक कुरिया खोंड और डोगरिया खोंड, ठीक है। यही कुरिया और डोगरिया खोंड के द्वारा जो झूम खेती की जाती थी, उस झूम की झूम खेती को पोड़चा कहा जाता था। क्या कहा जाता है, पोड़चा कहा जाता है। और साथ ही साथ इनका प्रमुख देवता को बेलापुन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, बेलापुन। और यही बेलापुन, बेलापुन जो इनके भगवान हैं, इनके जो देवता हैं, वो उनको सूर्य का प्रतिरूप बोला जाता है, मतलब सूर्य का ही एक रूप है ऐसे समझा जाता है, ठीक है। इसमें नर बलि की प्रथा को मरियाह कहा जाता था। क्या कहा जाता था, मरियाह। किस जनजाति में, खोंड जनजाति में। तो खोंड जनजाति चूँकि इसकी जनसंख्या भी ज़्यादा नहीं है झारखंड में, मात्र 221 है। अगर कुल जनजाति पर प्रतिशत का बात करें तो zero point zero zero two percent है, ठीक है। मतलब ये ज़्यादा बहुलता वाला जनजाति नहीं है और इसके विषय में ज़्यादा कुछ जानना भी नहीं है, ठीक है। तो इसी के साथ इस खोंड जनजाति को हम यहीं रखते हैं। जय हिंद।